इस रोन ने शनीवार को बताया कि प्रज्यान रोवर ने अपना काम पूरा कर लिया है इसे अब सुरक्षित रूप से पार्क कर स्लीप मोड में सेट किया गया है इसमें लगे दोनों पैलोड अब बंद है इन पैलोड से डेटा लेंडर के जरिये प्रत्वी तक पहुचा दि रोवर को ऐसी दिशा में रखा गया है कि 22 सितंबर 2023 को जब चान पर अगला सुर्य उदे होगा तो सुर्य का प्रकाश सोर पैनलोर पर पड़े इसके रिसीवर को भी चालू रखा गया है उमीद की जा रहे है कि 22 सितंबर को ये फिर से काम करना शुरू करेगा चंद्रयान तीन मिशन 14 दिनों का ही है ऐसा इसलिए क्योंकि चंद्रमा पर 14 दिन तक रात और 14 दिन तक उजाला रेता है रोवर लेंडर सुर्य की रोशनी में तो पावर जनरेट कर सकते हैं लेकिन रात होने पर पावर जनरेशन प्रोसेस रुख जाएगी पावर जनरेशन नहीं होगा तो इलेक्ट्रोनिक्स भेंकर ठंड को जेल नहीं पाएंगे और खराब हो जाएंगे इससे पहले दिन में इसरों ने बताया था कि रोवर ने शिवशक्ती लेंडिंग पॉइंट से 100 मीटर की दूरी तय कली है इसी के साथ बने रही है एशानी जिन्दा के साथ खंडी बाद